दोस्तो आपका बहुत की श्वागत ते हमारी चैनल सक्सेस प्लेज में इस विडियो में हम आपको एक बहुत ही अच्छे सेर के बारे में बताने वाले हैं बहुत ही बहुत ही बहुत बहुत कर लें ती Alfie सेर के बारे में हम डिसकस कर लेते हैं, पहले आपको उसके डिफिरेंट दिखाएंगे, डिफिरेंट इतना ज्यादा है, इतना सांदार डिफिरेंट रिले है, कि 10% आपको डिफिरेंट के रूप में डिटर्न मिलेगा, तो ऐसे में सवाल आता होगा, कि आपको PSU स्टॉक बत से आप देखें, डिफिरेंट, डिफिरेंट देखें, 800% का 2020 में, 2019 में थोड़ा से गैप रहा, और 2018 में देखें, 1000%, फिर 300%, 100%, फिर 2017 में 100%, 1375%, समसकें, 1375, 1475, और इसका face value है 2 का, face value 2 का, मतलब 39 रुपियर डिफिरेंट हो गया, आप समसकें, 29 रुपियर डिफिरेंट, मातर 200 का से, 200 से भी कम, अगर और correction आता है मार्केट मेंट, और ज्यादा कम पे आपको ये stocks मिलेगा, और 30 रुपियर डिफिरेंट, तो समसकें, 30 रुपियर डिफिरेंट, मतलब 5 साल में आपका money पूरी guarantee के साथ वापस, और private sector का ये stocks है, साथ-साथ आपको growth भी इस पे देखने म लेगा, और साथ-साथ ये cyclical process में है, मतलब ये metal sector का stocks है, metal sector में क्या होता है, जो mining वाले होते हैं, वो cycle चलता है, एक up cycle, एक down cycle, ये stocks अभी down cycle में था, और यहां से अभी up cycle में जाने वाला है, क्योंकि अभी pharma stocks देख सकते हैं, up cycle में है, अब फिर आगे जो है, आपको 1-2-3 सालों तक है, इस sector में, metal sector में आपको growth देखने मिल सकता है, पहला तो ये 10% आपको dividend की रूप में return दे रहा है, तो पहला जो आपका FD में लगाने का बात है, वो तो आपका खतम हो गया, उसके बाद ये इतनी अच्छी group की company है, ये जिस group की company है, इस group के company में आप invest करना हर मे इसा चाहेंगे, जो कि हम आगे आपको बताएंगे, तो पहले देख लेजिए bonus, बोनस भी company एक बार दी है, उसके बाद split, split भी क्या है 2011 में, मतलब आप देख सकते हैं, कि 2011 में अपने investor के share को 10 times कर दिया है, जिनों भी long term के लिए invest क्या होगा, 2011 में जो bonus और split हुआ, उससे उ 2000 का, 82 market cap है, P12 का है, industry का भी same है, तो industry के तुला में थोड़ा सा महगा है, मतलब कुछ price है, उसके बाद book value देख लिए 95 का book value, तो book value काफी strong है, price to book value देख लिए 2 का ratio है, price to book value का, earning per share, solar रुपिया का earning per share है, तो earning per share भी काफी बहतरीन है, delivery 46% का, उसके बाद इसका हम financial आपको दिखा देते हैं, तो यह देखें financial, company का यह financial है, तो company का जो देख सकते हैं, यहाँ पर sales है, थोड़ा सा decrease हुआ है, अगर quarter to quarter compare करेंगे, यहाँ से, March quarter 19 से 20 का, तो sales में काफी गिरावट आया थी, profit में भी काफी गिरावट आया, क्योंकि इसका cycle process चलता है, जो mining sector के है, जो metal sector अगले एक साल, दो साल में जाता हुआ, तो इसका cycle process होता है, अप cycle, फिर down cycle, फिर up cycle, तो यह down cycle था, stock काफी correct हो चुका है, चार्ट पर भी हम आपको लेके चलेगे, तो यहाँ पर आपने profit देख लिया, profit लगभा constant रहता था, इस बार थोड़ा सा गिरावट आया है, March quarter में, हर stocks में, quarter में गिरावट आया है, तो हम आपको इसके balance sheet दिखा देते हैं, और इसका जो different growth का ratio है, वो भी दिखाएंगे, तो सबसे पहले हम आजाते है balance sheet पर, यहाँ पर balance sheet में देख लिजर्व, 39,000 क्रोड का reserve है company पास, तो रिजर्व देख लिजर्व कितना ज़्यादा है, तो company जब भी dividend देती है, इतनी ज़्यादा क्यों, क्योंकि company पास reserve gas बहुत ही ज़्यादा है, तो देख से, 39,000 क्रोड का, और जब यह dividend नहीं देगी, इस reserve को use करना चाहेगी कभी, क्योंकि mining company, इस company का क्या होता है, जब mining होती है, तो वहाँ पर loan लेते हैं, या तो अपने प profit प्राप्त होगा, तो समझाते हैं, इसके पास reserve इतना ज़्यादा होने के बाब, जो share bonus को नहीं देते हैं, क्योंकि यह अभी जो down cycle है, अब जो app cycle आएगा, अब जो mining होगा, उसमें use करेंगे, तब जाके आपको bonus दिया जाएगा, तो देख ले reserve बहुत ज़्यादा है, उस तो 600 debt, तो कोई monthly debt हुआ, यह तो, मतलब यह बहुत ही बहुत monthly debt हुआ, नहीं के बराबर debt, तो बहुत ही नहीं के बराबर debt है, इस company के बार, वो भी secured loan है, तो 600 crore का मातर debt है company के उपर, उसके बाद नीचे देख लेते हैं, case or bank balance, case or bank balance भी देखिएगा, काफी ज़्यादा है, 1900 crore का company के पास case or bank balance है, तो सारी चीज काफी बहतरीन है, उसके बाद यहाँ पर नीचे चलते हैं, तो जो net current asset है, देखिते हैं, उसमें काफी बिल्दी हुआ है, पिछले year negative में था, net current asset अभी 1600 crore हो चुका है, बुक value देखेगा, काफी build up हुआ है, तो बुक value भी काफी बहत बहतरीन हुआ है company का, तो सारी चीज जो आपने देखा company के favor में है, तो अब हम आपको दिखा देते हैं different ratios, earning per share देख सकते हैं, 16 का है, थोड़ा सा decrease हुआ है, उसके बाद नीचे चलते हैं, net profit per share यह भी देख सकते हैं, उसके बाद return on equity, return on capital implement, return on equity देख सकते हैं, लगातार द ही चल रहा है, debt equity ratio, mark 0.02 है, क्योंकि debt तो मामली है company के पास, तो यह सारी parameters थे, जिस पर यह stocks काफी बहतरीन लगता है, तो यह stock के बादे में, अब हम जानेंगे, यह कौन सा stocks है, और long term chart पर आपको दिखाएंगे, इसका price क्या है, और कितना investment पर growth दिया है, long term investor को, तो दोस्त इस company के पास, इस organization के पास, इतनी पुंजी है, कि अपने stock को deal list करा लिया हूँ, मतलब बैदान्ता deal list होने जा रही है, तो उसका एक ही company बन चायाँगे, वो है हिंदूस्तान जिंक, बैदान्ता क्यों deal list हुआ, क्योंकि वो price stock काफी नीचे आ गया था, वो भी stocks 20-20 रुपिय dividend देता है, एक share पर, तो समझ सकते हैं, उसकी, वो parent company थी, बैदान्ता, इसके जो deal list होने जा रही है, मतलब private company फिर से बनने जा रही है, फिर से कभी जोड़त परेगा fund का, तो वो फिर से, मतलब list हो सकता है, तो फिर से उसका IPO आएगा, और deal list हो सकता है, तो उसकी ये, मतलब बैदान्ता जो है, parent company है, हिंदुस्तान जेंकी, और ये भी देखता है, stocks केतना बहतरील है, चार्ट पर केतना strong दिख रहा है आपको, मतलब कभी ऐसा नहीं है, कि stocks गिरा, तो फिर से वो recover नहीं हुआ, बार बार correction आया, फिर से recover किया stocks, यही से आप सुरूर से देख सकते हैं यहां चारट पर यहां से गिराबट आया, फिर से यहां आउर गिराबट आया, फिर से stocks recover करते चला गया, यहां से काफी तेजी, फिर से इस stock में देखते हैं, यहाँ पर गिरा बटाया है तो यह stocks फटनामेटरी काफी strong है, सबसे बहतरीन है कि आप जैसे थोड़ा सा इसमें गिरा बटाता है correction अथा, वहाँ पर buy करते हैं तो 10% आपको different की रूप में यह return देदेगा, यहाँ पर देखते हैं इल्ड जोए 15 का होता, 15 समस्कते हैं, 15% का different, 15% return लोग 20-20 साल तक मुच्छल fund में invest करके रखते हैं तब प्राप्त करते हैं, बता यह ऐसी बहतरीन company, fund में तो इतनी strong company, debt, zero company और ऐसे group की company, जो अपने stock को यहाँ से delist कराना चाहती है, market में market से, वो ऐसी group की company है मतलब company के पास debt भी नहीं है और company के पास reserve इतना जादा है मतलब 39,000 क्रूर का, जो company क्या करेगी bonus आपको देगी, तब जाके वो उसको use कर पाएगी, या तो आपको dividend के रूप में pay करेगी, तो समस्कते इतना बहतरीन company आपको मिल रहा है, मातर 200 से भी कम रूपिय में, तो अगर आप चाहते हैं एक passive income, मतलब एक dividend के लिए आप invest करना चाहते हैं, तो ऐसे stock में, हर गिरावट में आपको invest करना चाहिए, मतलब आपको एक rule बना लेनी चाहिए, एक नियम बना लेनी चाहिए, एक strategy बनाना चाहिए, हर गिरावट में आप SIP करेंगे, तो जैसे market में फिर से कभी correction आता है आप तो market उपर move कर चुका है तो आप इसमें फिर से invest करेंगे SIP mode में, लगातार SIP mode में आप invest करेंगे तो उमीद करते हैं, कि आपको एक बहुत ही अच्छा और एक बहुत ही बहतरीन stock मिल गया होगा, क्योंकि आप PSU stock में invest करते हैं, जिसमें growth नहीं मिलता था, आपको dividend तो मिलता था, growth नहीं मिलता था, आप इसमें growth भी मिलेगा आपको dividend भी मिलेगा तो उमीद करते हैं, ये वीडियो आपको पसंद आए होगत, वीडियो को आप share करेंगे वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, क्योंकि आपको बहुत-बहुत मेहनत रखता है वीडियो को बनाने में, और चैनल को पहली बार हैं, तो चैनल को subscribe करके, बगल के bell icon को अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हैं